Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं सुमन और आप देख रहे हैं Suman's vlog and lifestyle. Friends, आजकल बाल झड़ने की समस्या हर दूसरे इंसान को हो गई है, चाहे वो लड़का हो या लड़की। आजकल छोटे-छोटे बच्चों में भी ये प्रॉब्लम ज़्यादा हो गई है। हम सभी को लंबे काले घने सुंदर बाल चाहिए, लेकिन हम जो चीज़ें खाते पीते हैं उनकी वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, हमारे बाल झड़ना स्टार्ट हो जाते हैं। और आजकल जो बीमारियां आ गई हैं उनकी वजह से बाल बहुत ज़्यादा झड़ने लगे हैं। तो आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसी रेमेडी लेकर आई हूं जो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल होने वाली है, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो आज मैं जो रेमेडी बनाने वाली हूँ उसके लिए जो भी इंग्रेडिएंट मुझे चाहिए वो मुझे मेरे लॉन से मिल गए हैं। तो यहाँ पर मैंने लिए हैं गुड़हल के फूल और उनकी कुछ पत्तियाँ। गुड़हल के फूल आपको अपने घर में ही मिल जाएंगे, अगर लॉन नहीं होगा तो आप लोगों ने गमले में लगा रखे होंगे तो ज़रूर आपको मिल जाएंगे। तो मैंने कुछ पत्तियाँ भी गुड़हल की ली हैं और इनको आपको अच्छे से वॉश करना है और उसके बाद इस्तेमाल करना है, बिना धुले आपको बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना है। गुड़हल के फूलों को आप बालों में नेचुरल कलर के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा मैंने यहाँ पर ली है मीठी नीम की कुछ पत्तियाँ जो कि हमारे बालों के लिए बहुत ही लाभदायक होती हैं और बालों को मजबूती प्रदान करती हैं। और मैंने यहाँ पर लिया है एलोवेरा जो बालों में कंडीशनिंग का काम करता है। बालों के लिए एलोवेरा जो होता है रामबाण होता है, बालों को बहुत ही खूबसूरत बनाता है। एलोवेरा की पत्तियों से जेल को कैसे निकाला जाता है ये मैंने बहुत सारी वीडियो में आपको बताया है। इस तरह से चम्मच से खुरच खुरच कर हमें निकाल लेना है। और जो मैंने गुड़हल के फूल लिए थे, गुड़हल के फूलों के इस पार्ट को हमें निकाल देना है, नीचे जो ग्रीन पार्ट है और ऊपर जो डंठल है उसे निकाल देना है। गुड़हल के फूलों में होता है कैल्शियम, आयरन और फास्फोरस जो हमारे बालों को मजबूती प्रदान करता है और बालों को भरपूर पोषण देता है और बालों को घना, काला और लंबा बनाता है। इसके अलावा गुड़हल में होते हैं मॉइस्चराइजिंग क्वालिटी जो बालों को सिल्की और सुंदर बनाते हैं। और यहाँ पर मैंने लिया है मीठी नीम। मीठी नीम जो है उसमें होता है विटामिन बी जो कि बालों का झड़ना रोकता है और बालों से dandruff को हटाता है और बालों में जो फंगल इन्फेक्शन हो जाते हैं, बालों की जो स्कैल्प में जो इन्फेक्शन हो जाता है उसको दूर करता है। तो यहाँ पर मिक्सी में मैंने ये सारी चीज़ें ले ली हैं और थोड़ा सा पानी डाल दिया है जिससे ये अच्छा सा स्मूथ सा पेस्ट बनकर तैयार हो। तो ये देखिए ये एक अच्छा सा पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। तो अब हम इसे बालों में लगाएंगे।
बालों में लगाने से पहले हमें बालों को अच्छे से वॉश कर लेना है। बालों में तेल नहीं लगा होना चाहिए और बालों को आप सुखा लीजिए, उसके बाद कॉम करिए और हर एक लेयर में, बालों की जड़ों में, पूरे स्कैल्प में आप अच्छे से इसको लगा लीजिए और जो बालों की लेयर है उसमें लगाइए और नीचे जड़ों तक लगाइए बालों के। और उसके बाद आधे घंटे तक आपको इसको रखना है और आधे घंटे बाद आप इसको नॉर्मल पानी से धुल लीजिए, शैम्पू भी कर सकते हैं। आप इसको हफ्ते में दो बार यूज़ करिए। इस रेमेडी को यूज़ करने से आपके बालों में जो भी समस्या है, बालों का झड़ना, dandruff, ये सारी प्रॉब्लम्स दूर हो जाएंगी। तो ये देखिए, मैंने ये बालों में अच्छी तरह से लगवा लिया है। तो I hope आप लोगों को आज की ये रेमेडी पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो please do like, share and comment and subscribe my YouTube channel Suman's vlog and lifestyle. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।